हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 10.3 का क्वेश्चन नंबर 3 है। इस video में हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि आप इस video को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए ताकि आपको इस video से कुछ सीखने को मिले। आप अगर video को बीच में छोड़ के चले जाएंगे तो आपको कुछ समझ में आएगा नहीं और video को आप डिसलाइक कर देंगे, ठीक है। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप video को अंत तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर इस क्वेश्चन में हमसे बोला गया है if two circles intersect at two points prove that their centres lies on the perpendicular bisector of the common chord. यहाँ पर इनका कहने का मतलब यह है कि हमारे पास ऐसे दो सर्किल है। एक सर्किल ये पहली वाली है जिसका सेंटर ओ है, ये दूसरी वाली सर्किल है जिसका सेंटर ओ डैश है। यह दोनों सर्किल पी पॉइंट पर और क्यू पॉइंट पर एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रहे हैं। ये दोनों एक दूसरे को जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं उस पॉइंट का नाम है एल, ठीक है। पॉइंट का नाम क्या है? एल है। तो हमें ये बताना है कि ये जो लाइन है ओ ओ डैश, जो दोनों सेंटर के बीच की डिस्टेंस है, यह इस पी क्यू को बाइसेक्ट कर रही है, परपेंडिकुलर बाइसेक्ट कर रही है। परपेंडिकुलर bisector का मतलब होता है कि लाइन को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करे और जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करे उस पॉइंट पर 90 डिग्री का एंगल बने। तो ये हमें इस ट्रायंगल में प्रूव करना है। अगर मैं आपको सिंपल वर्ड में बताऊं तो आपको ये प्रूव करना है O O dash is perpendicular, ये परपेंडिकुलर का सिंबल होता है, bisector of P Q. P Q जो है हमारा वो कॉमन कार्ड है। आप देख रहे हो पी क्यू जो है इस सर्किल में भी है और इस सर्किल में भी है। तो पी क्यू हमारा क्या हो गया, कॉमन कार्ड हो गया। तो यहाँ पर जब हम सॉल्यूशन करेंगे तो गिवन राइट करेंगे। गिवन थोड़ा लंबा है तो मैं पहले राइट कर देता हूँ फिर आगे बढ़ता हूँ। तो गिवन है हमारे पास let two circles with centre O and O dash. ये हमारे पास दो सर्किल है, इसका सेंटर ओ है और इसका सेंटर ओ डैश है। Intersect each other at point P and Q. तो देखो ये दोनों सर्किल एक दूसरे को P पॉइंट और Q पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं। Thus PQ is the common chord as shown in the figure alongside. तो देखो PQ जो है इन दोनों की एक ही कॉर्ड है जो दोनों में है, तो इसलिए इसको कॉमन कॉर्ड बोला गया है। अलोंग साइड का मतलब होता है बगल फिगर में आपको दिखाया गया है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, देखो ज्वाइन करेंगे, draw OL perpendicular on PQ and O dash L perpendicular on PQ। तो देखो हम क्या करेंगे, अपनी तरफ से इस OL को परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे। परपेंडिकुलर ड्रॉ करने का मतलब होता है 90 डिग्री बना करके ड्रॉ करेंगे। जैसे ही OL परपेंडिकुलर होता है PQ पर और O dash L परपेंडिकुलर होता है PQ पर, तो यहाँ पर एक थ्योरम आ जाती है, थ्योरम 10.3। थ्योरम 10.3 ये कहती है कि अगर हम सर्किल के सेंटर से कॉर्ड पर कोई भी परपेंडिकुलर लाइन डालते हैं तो वो उस कॉर्ड को बाइसेक्ट करेगी, यानी कि दो इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड करेगी।
तो इसका मतलब ये हो जाएगा O L bisect P Q at L, ठीक है। अब इसका रीजन क्या होगा, तो देखो जैसा कि अभी मैंने बताया, अ, थ्योरम 10.3, तो आप यहाँ पर ये भी लिख सकते हो थ्योरम 10.3, या फिर आप पूरा थ्योरम लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पर पूरा थ्योरम लिखूंगा, perpendicular from the centre of the circle to the chord bisect the chord. किसे बाइसेक्ट करेगा? कॉर्ड को बाइसेक्ट करेगा, ठीक है। ये हमारी थ्योरम होती है। तो यहाँ से हमें दो चीजें पता चली, दैट इज, देखिए ये दैट इज का सिंबल होता है। एक बात तो ये पता चली, देखिए जब ओ एल जो है पी क्यू को बाइसेक्ट कर रहा है तो जो हमारा हो जाएगा P L is equal to Q L and angle O L P is equal to 90 degree. ये हमारा इक्वेशन नंबर 1 बनेगा। क्या बनेगा? इक्वेशन नंबर 1 बनेगा। सिमिलरली हो जाएगा हमारा इसी प्रकार से दूसरा, similarly O dash L bisect P Q at point L. अब ध्यान देना यहाँ भी सेम रीजन होगा। क्या चीज? रीजन यहाँ पर सेम होगा, और वो क्या रीजन होगा? रीजन होगा perpendicular from the centre of the circle to the chord bisect the chord, ठीक है। एक बार मैं इसे फिर से पढ़ देता हूं कि इसका कारण क्या होगा। देखो ये हमारा इसका कारण होगा theorem 10.3, perpendicular from the centre of the circle to the chord bisect the chord, ये हमारा कारण होगा इसका। तो यहां से हमें क्या मिलेगा, that is P L is equal to Q L and angle O dash L P is equal to 90 degree, और ये हमारा हो जाएगा इक्वेशन नंबर सेकंड। ये जो इक्वेशन नंबर फर्स्ट है और ये जो इक्वेशन नंबर सेकंड है, इन दोनों को ऐड कर देंगे एंगल एंगल को। So from equation first and equation second We have, देखो जब हम इक्वेशन फर्स्ट और सेकंड को ऐड करेंगे तो मिलेगा क्या, एक तो हमें ये मिल जाएगा angle O L P, angle O L P plus angle O dash L P is equal to 90 plus 90, so 90 degree plus 90 degree. तो ये देखो angle O L P angle O dash L P, तो ये जो होगा ये दोनों का सम हो जाएगा। जब दोनों को सम करेंगे तो हमें मिलेगा ओ एल ओ डैश, क्या मिलेगा O L O dash, angle O L O dash is equal to, अब देखो ये 90 प्लस 90 कितना हो जाएगा 180 डिग्री। तो आपको पता है कि किसी भी एंगल का सम जब 180 डिग्री आता है तो वो एंगल किस पे होता है, वो एंगल एक स्ट्रेट लाइन पे होता है। किस पे होता है, स्ट्रेट लाइन पे होता है। Hence angle O L P and angle O dash L P form a straight line O L O dash with P L is equal to Q L. तो यहाँ पर हमने देखा कि ये एक स्ट्रेट लाइन भी बन रहा है और P L Q L equal है। देखो पी एल हमारे पास ये है और क्यू एल ए है, ये दोनों इक्वल होने का मतलब होता है कि एल पॉइंट मिड में है और पी क्यू जो है वो बाइसेक्ट हो रही है। Therefore the centre of two circle lies on the perpendicular bisector of the common chord. तो हम यहाँ से कह सकते हैं कि ये जो सेंटर होगा सर्किल का दोनों, ये इस कॉमन कॉर्ड को परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करेगा। और यहाँ से ये थ्योरम हमारी क्या हो गई, प्रूव हो गई। और यहाँ से क्वेश्चन हमारा क्या हो गया, हेंस प्रूव्ड। ठीक है, तो ये इस क्वेश्चन का हमारा आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ स्टूडेंट इस video में आपको कुछ सीखने को मिला होगा। अगर ये video आपको हेल्पफुल लगा है तो video को लाइक कीजिए, दोस्तों को भी शेयर कीजिए। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। हम इसी प्रकार के वीडियोज लेके मिलते रहेंगे अगले video में। तब तक के लिए थैंक यू क्लास।